आप सभी श्रोतागण को Bindu tiwari का सादर नमस्कार। मेरे YouTube चैनल पर आप सभी श्रोतागण का मैं हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। आज के सेगमेंट में मैं आप लोगों के लिए जियोलॉजी यानी भूविज्ञान स्टोरी 34 लेकर आप लोगों के बीच में हाजिर हूँ। तो चलिए आइए जानते हैं आज की स्टोरी। इससे पहले हम आपको यहाँ पर बताना चाहेंगे कि यह हमें तकनीकी रूप से प्राप्त कराने में सहयोग रहा परम आदरणीय गुरु डॉक्टर Mukund Neelkanth Joshi सर का। सर को मैं नमन करती हूँ। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, अगर आपने 33 अच्छे से सुना होगा तो आपको ये पार्ट काफ़ी अच्छे से समझ में आएगा। वर्नर का नाम तो आपने इससे पहले सुना, इन्होंने किसका सिद्धांत दिया? नेपच्यूनिज्म का। और अब कहाँ यानी पृथ्वी क्या है, सभी शैल पानी में और पानी से ही बनते हैं। तब उन्हें अपने इस मत के क्या हुआ, विपरीत कुछ प्रमाण ना दिखे हों, ऐसा नहीं था। ज्वालामुखी फूटते हैं और गर्म लावा निकलता है, यह उन्हें पता था। पहले के बने हुए बने हुए जो पत्थरों में दूसरे प्रकार के पत्थर कहीं कहीं जबरदस्ती घुसे मिलते हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, भित्ति या डाइक कहते हैं। वे भी मैग्मा के प्रमाण थे, परंतु वर्नर ने पृथ्वी के अंदर की गर्मी के इन प्रमाणों को नहीं माना। उनके अनुसार ज्वालामुखी बहुत नहीं थे और उनका होना स्थानीय कारणों से था। वर्नर ने जो ज्वालामुखी देखे वे कोयला संस्तरों के पास थे और वर्नर ने माना कि किन्हीं कारणों से कोयला क्या है, जलता है। और स्थानीय स्तर पर लावा वगैरह उत्पन्न हो जाते हैं। डाइक के बारे में भी उन्होंने कहा कि पहले के शैलों में दरारें पड़ जाती हैं, जिनमें बाद में पानी भर जाता है और उसी पानी में घुला पदार्थ जमने से ये डाइक बनती है। यद्यपि आज हम जानते हैं कि वर, वर्नर का यह जो विचार था क्या था, गलत था, परंतु यह भी सच है कि कहीं-कहीं अवसादी डाइक मिलती भी है। जैसा कि हम देख चुके हैं, वर्नर के सभी शिष्य उनकी अद्भुत क्या है, तर्क शक्ति से अत्यंत क्या है, प्रभावित होते थे। और वर्नर जो कहे उन्हें आँखें क्या है बंद करके बिल्कुल स्वीकार कर लेते थे। फिर अपने अपने क्षेत्रों में जाकर क्या उन्हीं की बातों का क्या करते थे, प्रचार प्रसार करते थे। यह तो हम आज भी देखते हैं कि आम तौर पर हमें विद्यालय महाविद्यालय में जो पढ़ाया जाता है, जो हमारे टीचर्स कहते हैं, हम उन बात पे काफ़ी जोर देते हैं, सबको बताते हैं अच्छे से। हम उसे ही ज़िंदगी भर क्या है सही मानते, वही करेक्ट होता है। आजकल तो इससे भी आगे जो सिनेमा या टीवी पर दिखाया जाता है उसको उसको ही बिना विचार के मान लेते हैं। रामायण या महाभारत जैसा धारावाहिक में देखा वही ठीक लगता है। मूल पुस्तक पढ़ने कितने कितने जाते हैं। अब तो व्हाट्सएप ऐप और फेसबुक की बातों पर भी अंधों की तरह लोग क्या है, अंधविश्वास की तरह इस पे क्या है बिलीव कर लेते हैं। तो यहाँ जो वर्नर और जैसे प्रोफेसर का जो प्रमाण बता रहे थे, तो जो शिष्य क्यों नहीं मानेंगे, भाई मानना ही था, वो उनके स्टूडेंट हैं। लेकिन वर्नर के प्रभामंडल के जो इनका बाहर के अनेक विद्वान थे, जिन्हें सब कुछ पानी से का विचार मान्य नहीं था, हम उन्हें प्लूटोनिस्ट कहते हैं। स्वयं वर्नर के भी कुछ ऐसे शिष्य जो प्रारंभ में वर्नर के प्रभाव के कारण नेपच्यूनिस्ट थे, जब विश्व के अलग अलग भाई जगह पर गए, दूर दूर के भागों में स्वतंत्रता स्वतंत्र रूप से फील्ड वर्क किया और इस पे रिसर्च करने लगे, तब उन्हें क्या है इसको मानना पड़ा कि वर्नर का विचार क्या है, एकांगी था, मतलब वही इस पर विचार की वही उन्हीं का सोचना था। और जैसे औषधि सेल होते हैं वैसे ही क्या है अग्नि सेल भी होते हैं। अधिक शोध कार्य से अपना मत बदलने वाले ऐसे तीन प्रमुख वर्नर शिष्य हुए Leopold von Buch, Alexander von Humboldt और डी ओबिसन डे बोइसिन्स। इनके अनुसंधानों से हुए मत परिवर्तनों के कारण नेपच्यूनिज्म क्या हुआ, समाप्त हो गया। लेकिन पूरा ही समाप्त हो गया ऐसा भी नहीं है। भाई किसी चीज़ को कैसे आप एकदम से समाप्त तो नहीं किया जा सकता है, उसमें धीरे धीरे बदलाव चेंजिंग लाया जा सकता है। हाँ, जैसे अब क्या है रिसर्च का जैसे जैसे मतलब डायरेक्शन भाई अब क्या है परिवर्तित होने लगा।
शैल पानी से भी बनते हैं और अग्नि से भी बन, यह तो सब जानते और मानते हैं, किंतु कुछ विशिष्ट शैलों का निर्माण उष्ण विलयनों से हुआ या सादे ज़मीन, जमीनी पानी में, इस पर अब भी मतभेद होते रहते हैं। जैसे राजस्थान में जव्हार के सीसे जस्ते के निक्षेप कैसे बने, इस पर दो मत थे। कुमाऊं में मैग्नेसाइट नामक खनिज के निक्षेप मिलते हैं, जिन पर मेरा थोड़ा रिसर्च कार्य है। उनके बारे में भी यही समस्या थी कि वे सादे जमीनी पानी में औषधि वातावरण में बने या उष्ण विलयनों से, चूँकि पृथ्वी के सारे शैल करोड़ों वर्षों पूर्व के बने हैं, इसीलिए यह क्या है, इस पे एक वार्तालाप चर्चा तो चलती ही रहेगी। अब हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। इस वीडियो को उन तक ज़रूर शेयर करिएगा जो लोग इंटरनेट सेवा से वंचित हैं। आप सभी का आदर सम्मान और स्नेह पाकर आप सभी श्रोतागण को Bindu tiwari की तरफ से तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।